वेलकम बच्चों, मैं दुलार चंद दास एक बार फिर से आप लोगों के बीच उपस्थित हूँ। मैंने आपसे वादा किया है कि मैं आपके साथ लगातार बना रहूँगा, मेरी वीडियो आप लोगों के पास आती रहेंगी और आप लोगों की पढ़ाई में मदद मैं करता रहूँगा। आप सभी लोगों का स्वागत करता हूँ हमारे YouTube channel study with Dular में। आप लोग जैसा देख रहे हैं चैप्टर 4, ये क्लास 5 की इंग्लिश बुक है और आज हम लोग इसकी पढ़ाई करेंगे। चैप्टर का नाम है BirthdayParty और इसका मतलब है जन्मदिन का समारोह। तो आइए इसमें हम लोग पढ़ते हैं। Harshita was a cute little girl. Harshita एक छोटी और प्यारी लड़की थी। She was well mannered. वह एक सभ्य लड़की थी। जो बच्चा अच्छी आदतों को जानता है और उसे करता है उसे सभ्य बच्चा बोला जाता है। She was regular and punctual in her class. वह अपने कक्षा में नियमित और समयबद्ध थी। She was not only laborious but also intelligent. वह सिर्फ मेहनती ही नहीं बुद्धिमान भी थी। She had all the qualities that made her an ideal student in the school. School में एक आदर्श विद्यार्थी बनने के सारे गुण उसके अंदर थे। But no one knew that she had also a demerit. लेकिन किसी को पता नहीं कि उसमें भी एक अवगुण था। She was very fussy about food. वह खाने को लेकर बहुत ही बहानेबाज थी। She did not like even to taste green vegetables. उसे हरी सब्जियां बिल्कुल भी पसंद नहीं थी। Her most favourite dish was potato and chapati. उसकी सबसे पसंदीदा खाना आलू और रोटी था। Harshita was doing her homework in the study room. Harshita अपने स्टडी रूम में अपना होमवर्क कर रही थी। Her mother Mrs Ruby was busy in the kitchen. उसकी मम्मी श्रीमती रूबी किचन में व्यस्त थी। After an hour mother called. एक घंटे बाद उसकी मम्मी बुलाती है, Harshita what are you doing? Harshita तुम क्या कर रही हो? I am reading Harshita replied Harshita. Harshita जवाब देती है कि मैं पढ़ रही हूँ। Have you completed your homework? क्या तुमने अपना होमवर्क पूरा कर लिया? उसकी मम्मी बोलती है। फिर harshita बोलती है, यस मदर, हाँ mummy. Come here, dinner is ready. फिर उसकी मम्मी बोलती है, यहाँ आ जाओ, रात का भोजन तैयार हो चुका है। I am just coming. Harshita बोलती है, मैं अभी आ रही हूँ।
Harshita closed her book. Harshita अपनी किताब को बंद करती है। She kept it in the school bag और उसे स्कूल बैग में रख देती है। She came to the dining table और वह डाइनिंग टेबल में आ जाती है। Her father Mister Raj was waiting for her. उसके पिता श्रीमान राज उसका वेट कर रहे थे, उसका इंतज़ार कर रहे थे। She sat in front of her father. वह अपने पापा के सामने बैठ जाती है। Meanwhile mother came with a plate and kept it on the table. थोड़ी ही देर में उसकी मम्मी एक प्लेट लेकर आती है और टेबल में रख देती है। Today I have prepared a tasty and healthy dish for me. आज मैं सबके लिए स्वादिष्ट और स्वास्थ्यवर्धक भोजन बनाई हूँ। harshita आस्क्ड, harshita पूछती है, what is this mother? कि मम्मी यह क्या है? This is mix vegetable. यह मिली हुई सब्जियां हैं, उसकी मम्मी बोलती है। Have you cooked only mix vegetables? फिर harshita पूछती है, क्या आपने सिर्फ मिक्स वेजिटेबल्स बनाए हैं? उसकी मम्मी बोलती है, no, I have also cooked your father's favourite ladies finger. नहीं, मैंने तुम्हारे पिताजी की पसंदीदा भोजन भिंडी भी बनाई है। Is there no potato in dinner today? Harshita बोलती है, क्या आज के डिनर में आलू नहीं है? नो। उसकी मम्मी बोलती है, नहीं। Then what will I eat? तो फिर मैं क्या खाऊंगा? Father gave harshita a stern look and said. उसके पिता उसको गुस्से भरी नज़र से देखते हैं और कहते हैं, you must eat what is on the plate. तुम्हें वही खाना चाहिए जो तुम्हारे प्लेट में है। harshita रिक्वेस्टेड, harshita अनुरोध करने लगती है, please father tell mother to give me potato, otherwise I will eat only chapati and milk. Please पापा, मम्मी को बोलिए कि मेरे लिए आलू बना दे, नहीं तो मैं सिर्फ दूध और रोटी ही खाऊंगी। Father tried to make her understand. उसके पापा उसे समझाने की कोशिश करते हैं। He said, you are a growing child. तुम एक बढ़ती हुई बच्ची हो। Green vegetables are very necessary for you. तुम्हारे लिए हरी सब्जियां बहुत ही आवश्यक है। Many required vitamins and minerals are found in vegetables. बहुत प्रकार के आवश्यक विटामिन और मिनरल्स सब्जियों में पाया जाता है। If you don't eat vegetables your health will not be good. अगर तुम सब्जियां नहीं खाती हो तो तुम्हारा स्वास्थ्य अच्छा नहीं रहेगा।
There was no effect of these words on Harshita. इन बातों का harshita पर कोई असर नहीं हुआ। She did not start eating. वह खाना शुरू नहीं की। At last mother gave her a bowl of milk. अंत में उसकी मम्मी उसे एक कटोरी में दूध देती है। She ate quietly with downcast eyes. वह चुपचाप अपनी नज़रों को झुकाकर खाने लगती है। Father was not pleased with her behaviour. उसके पिताजी उसके इस व्यवहार से खुश नहीं थे। It was the birthday of Harshita's younger brother Yash. Harshita का छोटा भाई यश का जन्मदिन था। Many guests had come. बहुत सारे मेहमान आए हुए थे। Harshita's aunt Resham had also come. Harshita की चाची रेशम भी आई हुई थी। There was happiness in the house. घर में खुशियाँ ही खुशियाँ थी। Guest were talking and smiling. सभी मेहमान बातचीत कर रहे थे और मुस्कुरा रहे थे। Many dishes were served to the guests. अनेक प्रकार के व्यंजन मेहमानों को दिया जा रहा था। These dishes were prepared by her aunt. ये सभी व्यंजन उनकी चाची बनाई थी। All persons enjoyed the party. सभी व्यक्ति पार्टी में इंजॉय कर रहे थे। When all the guests had gone, Harshita's aunt come to her and asked. जब सभी मेहमान जा चुके थे तब harshita की चाची उसके पास आई और पूछती है, Did you eat? क्या तुमने खाया? Harshita replied in the negative. उसने नहीं में जवाब दिया। Aunt brought a plate full of eatable and told Harshita to eat. उसकी चाची एक भोजन से भरी हुई प्लेट लेकर आई और उसे harshita को खाने के लिए बोली। Harshita had a glance at the plate. Harshita plate में एक नज़र डाली। There was no potato. वहाँ कोई भी आलू नहीं था। She did not touch the plate. उसने प्लेट छुआ भी नहीं। आंट थॉट, उसकी चाची सोची, she is tired of playing so she does not want to eat herself. उसकी चाची सोचती है कि वह खेलते खेलते थक गई है, इसीलिए वह खुद नहीं खा रही है। She picked a bit of paneer and shoved it in Harshita's mouth. वह एक पनीर का टुकड़ा उठाती है और harshita के मुंह में डाल देती है। She had no other option than eat the piece of paneer. Paneer का टुकड़ा खाने के अलावा उसके पास दूसरा कोई विकल्प नहीं था। She started chewing it slowly. वह धीरे धीरे चबाना शुरू की।
Surprisingly she liked it. उसे आश्चर्य हुआ कि उसे यह पसंद आ रहा था। Aunt asked, do you like it? उसकी चाची पूछती है, क्या तुम्हें यह पसंद है? Yes aunt, it is really yummy. कि हाँ चाची, यह तो बहुत ही स्वादिष्ट है। Aunt took another item and said, take it. उसकी चाची भोजन का कोई दूसरा आइटम देती है और कहती है, इसे लो। Harshita liked it too. Harshita को यह भी पसंद आता है। Aunt asked, do you want me to feed you? उसकी चाची पूछती है, क्या तुम चाहती हो कि मैं तुम्हें खिला दूं? Harshita nodded her head. Harshita सिर्फ अपना सिर हिला देती है। Aunt stroked her hair lovingly and gave another bit to eat. उसकी चाची प्यार से उसके बालों को सहलाती है और भोजन का दूसरा कौर देती है। Harshita ate all the items happily. Harshita सभी प्रकार के भोजन को खुशी खुशी खा लेती है। Mother was watching it. उसकी माँ देख रही थी। She was very happy to see Harshita eat all things. Harshita को सभी प्रकार के भोजन को खाते हुए देखकर वह बहुत खुश थी। Harshita finished the dinner and ran to her mother. Harshita dinner ख़त्म करके दौड़ के अपने मम्मी के पास चली जाती है। She said, mother do you know aunt cooks very tasty food. और वह बोलती है कि मम्मी आपको पता है कि चाची बहुत ही स्वादिष्ट खाना बनाती है। Today I ate all the items. आज मैं सभी प्रकार के व्यंजन खा गई। These items were tastier than potato. ये सभी व्यंजन आलू से स्वादिष्ट थे। Aunt is a very good cook. चाची एक बहुत ही अच्छी बावर्ची है। Aunt heard it and said. उसकी चाची यह सुनी और बोली, dear daughter, I have learned how to cook food from your mother. प्यारी बेटी, मैंने खाना बनाने के लिए तुम्हारी मम्मी से ही सीखी है। She is my guide in this matter. इस मामले में तुम्हारी मम्मी ही मेरी मार्गदर्शक है। Your mother cooks even better. तुम्हारी मम्मी मुझसे भी अच्छा खाना बनाती है। harshita सेड, harshita बोलती है, mother I am sorry, mummy मुझे माफ़ कर दो। I will eat whatever you cook for me. जो कुछ भी आप मेरे लिए बनाओगी वही मैं खाऊंगा। I will not create any problem while eating. खाने के समय मैं किसी भी तरह की समस्या उत्पन्न नहीं करूंगी। Mother hugged Harshita tightly to see this change in her daughter. इस प्रकार के बदलाव अपनी बेटी में देखकर उसकी माँ harshita को गले से लगा लेती है। यहाँ पर यह चैप्टर समाप्त हो जाता है। इस चैप्टर में कुछ वर्ड मीनिंग्स दिए हुए हैं, न्यू वर्ड्स, ये उसका वर्ड मीनिंग है। और हम लोग आइए देखते हैं इसमें क्या क्वेश्चंस दिए हुए हैं।
ये इस चैप्टर का क्वेश्चंस है। इसमें 2 नंबर में एमसीक्यू क्वेश्चंस दिया हुआ है, correct the choose, choose the correct option. तो आइए मैं आप लोगों को इसके आंसर बना के दिखाता हूँ। यह चैप्टर 4 BirthdayParty का यह क्वेश्चन आंसर है। Answer the following questions. How was harshita an ideal student? Harshita was well mannered, regular, punctual and intelligent. All these qualities made her an ideal student. What was the favourite dish of harshita? Harshita's favourite dish was potato and chapati. Why are green vegetables necessary for children? Green vegetables are necessary for children because they provide vitamins and minerals to keep their body healthy. Why did harshita not touch the plate? Harshita don't touch the plate brought by her aunt because there was no potato in the plate. What did harshita say at last? At last harshita said, Mother, I am sorry, I will eat whatever you cook for me and not create any problem while eating. Why did mother hug harshita? Mother hugged harshita to see good change in her daughter. 2 नंबर में चूज द करेक्ट ऑप्शन दिया हुआ है, आप लोग क्वेश्चन अपने बुक से देख सकते हैं और यहाँ पे मैंने डायरेक्ट आंसर दे दिया है, आप इसको टिक लगा सकते हैं। Write the opposite of these words used in story, इसमें अपोजिट वर्ड लिखने के लिए दिया गया है और मैंने डायरेक्ट इसका आंसर दिया हुआ है, आप अपने बुक से क्वेश्चन देख सकते हैं और इसको भर सकते हैं। 4 नंबर क्वेश्चन में हु एम आई, उसमें कुछ इस तरह के क्वेश्चन दिए हुए हैं और उसका मैंने आंसर दे दिया है, आप अपने बुक से क्वेश्चन देखकर आप इसका आंसर लिख सकते हैं। चैप्टर 4 पूरी तरह यहाँ समाप्त हो जाता है। अगले चैप्टर को पढ़ने के लिए हम लोग अगले वीडियो में चलेंगे, तो आइए हम लोग अगले वीडियो में चलते हैं।